हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है आप सबका। तो आज हम करेंगे हमारे Lucent की बुक का थर्ड चैप्टर, उसका सेकंड पार्ट है आपका धार्मिक आंदोलन। फर्स्ट पार्ट हमने कल कंप्लीट कर लिया था, जो कि था आपका महाजनपद काल। ठीक है, आज हम धार्मिक आंदोलन के बारे में पढ़ेंगे, जिसका टाइम पीरियड रहा है छठी सदी ईस्वी पूर्व से लेकर चौथी सदी ईस्वी पूर्व तक का। इसमें हम जैन धर्म, बौद्ध धर्म के बारे में अब तक जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सारे के सारे पढ़ेंगे। ठीक है, और कोई भी एग्जाम आपका उठा के देख लेना, आपको यहाँ से इस चैप्टर से आपको कम से कम एक से दो क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि जब भी हम नई वीडियो अपलोड करें तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल कितने तीर्थ-, तीर्थकर हुए हैं? तो कितने तीर्थकर हुए हैं आपके? चौबीस। ठीक है, चौबीस तीर्थकर हुए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ है। वेरी इंपॉर्टेंट, त्रिपिटक धर्म ग्रंथ किसका है? बौद्धों का। ठीक है, बौद्धों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपका एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं बचेगा जो अब तक एग्जाम में पूछा गया और इस बुक में कवर ना किया गया हो। ठीक है, तो आप इसको बहुत ही अच्छे से और धीरे धीरे करके पढ़ें। नेक्स्ट चैप्टर है आपका, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बुद्ध ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर महापरिनिर्वाण मृत्यु प्राप्त किया? वेरी इंपॉर्टेंट, तो किस स्थान पर महापरिनिर्वाण या मृत्यु प्राप्त किया था बुद्ध ने? कुशीनगर। ठीक है, कुशीनगर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये देखिए आपका कितनी बार ये एग्जाम में पूछा गया है, ssc के, आरआरबी के, असम राइफल्स में, सीपीओ वगैरह में बहुत बार ये एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? तो विक्रमशिला की स्थापना किसने की थी? धर्मपाल ने। ठीक है, धर्मपाल। नेक्स्ट आपका, किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगति को संरक्षण प्रदान किया गया था? तो किसके द्वारा तृतीय बौद्ध संगति का संरक्षण प्रदान किया गया था? अशोक के द्वारा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है अब क्वेश्चन आपके सारे के सारे। ठीक है, बौद्ध ग्रंथ पिटकों की रचना निम्नलिखित में से किस भाषा में की गई थी? तो किस भाषा में की गई थी? पाली भाषा में। ठीक है, पाली भाषा में। नेक्स्ट है, किस शासक के शासनकाल में नेपाल ने बौद्ध धर्म का आगमन किया था, हुआ था? तो अशोक के शासनकाल में नेपाल में बौद्ध धर्म का गमन हुआ था। नेक्स्ट आपका, सांची क्यों विख्यात है? सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है, इसलिए सांची विख्यात है।
नेक्स्ट आपका महावीर का जन्म किस अक्षेत्रीय गोत्र में हुआ था? तो किस अक्षेत्रीय गोत्र में हुआ था? जांत्रिक, ठीक है, किसमें? जांत्रिक में। महावीर की माता का नाम क्या था या कौन थी महावीर की माता? त्रिशला, त्रिशला। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन था? तो गौतम बुद्ध ने अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति कौन था, वो उसका नाम पूछ रखा है यहाँ पे, उसका नाम था सुबद, ठीक है, सुबद। नेक्स्ट आपका प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन था? तो प्राचीनतम विश्वविद्यालय कौन, चार ऑप्शन आपके इनमें से कौन था? तो इसका राइट आंसर होगा आपका नालंदा, ठीक है, नालंदा। अगला क्वेश्चन है, किस भाषा का ज्यादा प्रयोग बौद्धवाद के प्रचार के लिए किया गया है? तो पाली भाषा का। क्या बोल रहा है ये कि बोल रहा है कि बौद्धों ने अपने प्रचार प्रसार में कौन सी भाषा प्रयोग किया गया था, प्रयोग किया था? तो वो थी आपकी पाली भाषा। नेक्स्ट आपका महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? पावापुरी में। कहाँ पर? पावापुरी में। नेक्स्ट है, जैनियों के पहले तीर्थकर कौन थे? चौबीस तीर्थकर हुए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हमने यही पढ़ा था, तो इसमें पूछ रखा है कि सबसे पहला तीर्थकर कौन था? तो ऋषभदेव, ठीक है, और अंतिम पूछे तो महावीर, पहला है ऋषभदेव। नेक्स्ट है, मठ मंदिर और स्तूप किस धर्म से संबंधित है? तो किस धर्म से संबंधित है? बौद्ध धर्म से, मठ मंदिर और स्तूप। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म दोनों के उपदेश किसके शासनकाल में दिए गए थे? तो किसके शासनकाल में दिए गए थे? बिंबिसार। किसके? बिंबिसार के शासनकाल में। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? वेरी इंपॉर्टेंट। तो वह गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में, ठीक है, सारनाथ में। नेक्स्ट आपका बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो पहली महिला कौन थी? महाप्रजापति गौतमी। बोध गया स्थित है, कहाँ पे है बोध गया? बिहार में। जातक किसका ग्रंथ है? बौद्धों का। सिद्धार्थ बुद्ध को, बुद्ध का नाम पहले क्या था बचपन में? सिद्धार्थ। ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? गया में, बौद्ध के, बौद्ध गया में, ठीक है, बिहार के गया में। सारनाथ में बुद्ध का प्रथम प्रवचन मिल कहलाता है, तो प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? धर्मचक्र प्रवर्तन, धर्मचक्र प्रवर्तन, बुद्ध का प्रथम प्रवचन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, बौद्ध धर्म ने समाज के निम्न वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला, तो महिला और शूद्रों पर, ठीक है, इन निम्न वर्गों पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाला कौन से समाज के? महिला और शूद्र के वर्ग पर, ठीक है। नेक्स्ट आपका बुद्ध के गृह त्याग का प्रतीक है, तो गृह त्याग का प्रतीक क्या है? घोड़ा। गौतम बुद्ध द्वारा भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट। तो भिक्षुणी संघ की स्थापना कहाँ की गई थी? वैशाली में। सर्वप्रथम शून्यवाद, शून्यता का सिद्धांत का प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है, तो शून्यवाद या शून्यता का सिद्धांत किसने दिया था? नागार्जुन ने, ठीक है, नागार्जुन ने। महावीर का मूल नाम क्या था? वर्धमान।
किसी एशिया की रोशनी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किसे एशिया की रोशनी कहा जाता है? तो गौतम बुद्ध को द लाइट ऑफ़ एशिया, ठीक है, the light of Asia Asia की रोशनी सॉरी गौतम बुद्ध को, ठीक है। नेक्स्ट है, दिलवाड़ा के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? Very very important question Dilwara के जैन मंदिरों का निर्माण किसने करवाया था? चालुक्यों सोलंकियों ने, ठीक है, चालुक्यों सोलंकियों ने। इस चैप्टर का आपको कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं देखने को मिलेगा जो इंपॉर्टेंट ना हो। नागार्जुन कौन थे? तो बौद्ध दार्शनिक थे, ठीक है। शून्यवाद का सिद्धांत किसने दिया था? नागार्जुन ने। जैन परंपरा के अनुसार महावीर कौन से तीर्थकर थे? तो कौन से तीर्थकर थे? महावीर चौबीस में, ठीक है। पहले ऋषभदेव चौबीस में, महावीर। टोटल कितने हुए? चौबीस। जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है अहिंसा। जियो और जीने दो किसने कहा? महावीर स्वामी ने। जियो और जीने दो, महावीर स्वामी ने। नेक्स्ट है, तीर्थकरों के क्रम में अंतिम कौन थे? तो महावीर चौबीस में तीर्थकर, पहले ऋषभदेव, ठीक है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? कैवल्य। तो जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए क्या शब्द है? कैवल्य। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ? कुंडग्राम में। कनिष्क के शासनकाल में, वेरी इंपॉर्टेंट, कनिष्क के शासनकाल में चतुर्थ बौद्ध संगीति सभा किस नगर में आयोजित की गई? तो कुंडलवन कश्मीर में, ठीक है। तो आपसे इस प्रकार भी पूछ सकता है कि चौथी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? कनिष्क के शासनकाल में। कहाँ पर की गई? कुंडलवन कश्मीर में। नेक्स्ट आपका तृतीय बौद्ध संगीति कहाँ आयोजित की गई? पाटलिपुत्र में। अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगीति किस नगर में आयोजित की गई थी? पाटलिपुत्र में, ठीक है। तो यहाँ से आपके देखो तीन चार क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। पूछे कि तीसरी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई? तो वो हो जाएगा आपका अशोक। और कहाँ पर हुई? पाटलिपुत्र में, ठीक है। या फिर बोल ले कि अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगीति हुई थी, वो कहाँ पर हुई? पाटलिपुत्र में। या बोल देगा कि अशोक के समय कौन सी बौद्ध संगीति हुई थी? तो तृतीय बौद्ध संगीति हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन सी बात बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म में समान नहीं है? तो आत्मदमन, ठीक है, आत्मदमन समान नहीं है। निम्नलिखित में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगीति सभा आयोजित की गई थी? तो पहली बौद्ध संगीति कहाँ हुई थी? राजगृह में, ठीक है, कहाँ पर? राजगृह में। नेक्स्ट आपका बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनके संबंध चार स्थानों का नीचे उल्लेख है। तो ये दो स्तंभ दे रखे हैं आपको, उनका मिलान करना है, ठीक है, इनका मिलान करना है। तो बुद्ध के जीवन से रिलेटेड है आपके। तो बुद्ध का जन्म कहाँ पर हुआ था? बुद्ध का जन्म हुआ आपका लुम्बिनी में, ठीक है, लुम्बिनी में। उसके बाद बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई? ज्ञान की प्राप्ति हुई सारनाथ में। प्रथम प्रवचन कहाँ दिया गया बुद्ध के द्वारा? वो दिया गया आपका बोध गया में, ठीक है, बोध गया में। और निधन कहाँ पर हुआ? कुशीनगर में, ठीक है, कुशीनगर में। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्णकालिक, पूर्वकालिक जैन ग्रंथ कहलाता है? तो चौदह पूर्व पूर्व, ठीक है, चौदह पूर्व राइट आंसर हो जाएगा इसका। आजीवक संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? मखली गोसाल। मखली गोसाल किसके संस्थापक थे? आजीवक संप्रदाय के। भागवत संप्रदाय के विकास में किसका योगदान अत्यधिक था? तो हिंद यूनानी का। भगवान महावीर का जन, प्रथम शिष्य कौन था? जमाली। ठीक है, जमाली भगवान महावीर का प्रथम शिष्य था। त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र, सम्यक ज्ञान, जिस धर्म की महिमा है वह है जैन धर्म। ठीक है, जैन धर्म। ये दो कथन दे रखे हैं आपको, कथन ए और आर. ठीक है, ये आपको बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो कथन ए है आपका, कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी, और नेक्स्ट आपका महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ। तो इसका राइट आंसर हो जाए ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की व्याख्या नहीं करता है। ठीक है, दोनों अलग अलग बातें हैं। नेक्स्ट आपका निम्नांकित कथनों का विचार करें एवं चैत्य व विहार में क्या अंतर है इसे चुने। तो चैत्य पूजा स्थल होता है जबकि विहार निवास स्थान होता है। ठीक है, तो चैत्य क्या है आपका? पूजा स्थल और विहार निवास स्थान है। निम्न निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पार्श्वनाथ से संबंध होने के कारण जैन सिद्ध क्षेत्र माना जाता है? तो सम्मेद शिखर। बुद्ध की मृत्यु के बाद प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की? महाकश्यप ने। ठीक है, महाकश्यप ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था देवदत्त। हेलियोडोरस का बेसनगर अभिलेख संदर्भित है केवल वासुदेव से। नेक्स्ट आपका बौद्ध धर्म के विषय में कौन से कथन सही हैं? पहला आपका उसने वर्ण एवं जाति को अस्वीकार नहीं किया। सेकंड है उसने ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि को चुनौती दी। तीसरा आपका उसने कुछ एक शिल्पों को ही हीन निम्न माना। तो ये तीनों की तीनों आपके सही हैं। नेक्स्ट आपका वासुदेव कृष्ण की पूजा सर्वप्रथम किसने प्रारंभ की? तो किसने की थी सबसे पहले वासुदेव कृष्ण की पूजा? सातवंतों ने। ठीक है, किसने? सातवंतों ने। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित चार स्थानों में बौद्ध संग हुई बौद्ध संगतियों का सही कलमान कलमाक्रम बताना है। तो सबसे पहले कहाँ पर बौद्ध संगीति हुई, दूसरी कहाँ हुई, तीसरी हुई कहाँ हुई, चौथी कहाँ हुई, ये बताना आपको। ठीक है, तो सबसे पहली हुई थी आपकी राजगृह में। ठीक है, पहली कहाँ पर हुई? राजगृह में। दूसरी हुई आपकी वैशाली में। ठीक है, तीसरी हुई आपकी पाटलिपुत्र में और चौथी हुई कुंडलवन में। ठीक है, चौथी हुई कुंडलवन में। नेक्स्ट करते हैं, गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए किसे नामित किया था? तो किसे नामित किया था? आनंद, महाकश्यप, उपाली या इनमें से कोई नहीं। तो उसने किसी को भी अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए नामित नहीं किया। नेक्स्ट आपका स्यादवाद सिद्धांत है, तो किसका स्यादवाद? जैन धर्म का। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में। बौद्ध शिक्षा का केंद्र था विक्रमशिला। विक्रमशिला बौद्ध शिक्षा का केंद्र था। भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? सांची में। निम्न में से किस ग्रंथ में सर्वप्रथम देवकी के पुत्र कृष्ण का वर्णन किया गया है? तो छांदोग्य उपनिषद। नेक्स्ट आपका जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर संप्रदाय के संस्थापक थे स्थूल भद्र। ठीक है, स्थूल भद्र। नेक्स्ट आपका भारत में सबसे प्राचीन विहार है नालंदा। प्रथम जैन महासभा का आयोजन कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र। द्वितीय जैन महासभा का वल्लभी। पहली जैन सभा का पाटलिपुत्र, दूसरी का वल्लभी। जैन साहित्य का संकलन किस भाषा व लिपि में है? प्राकृत व अर्धमागधी। ठीक है, प्राकृतिक व अर्धमागधी लिपि में। और बौद्ध धर्म के किसमें प्रचार करते थे? पाली भाषा में। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन सा एक अन्य तीनों के समकालिक नहीं था? मिलिंद। ठीक है, नेक्स्ट है निम्न कथनों पर विचार करना है। वर्धमान महावीर की माता लिच्छवी के नरेश चेटक की पुत्री थी। नेक्स्ट आपका गौतम बुद्ध की माता कोलीय राजवंश की राजकुमारी थी। तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ बनारस थे। तो दूसरा और तीसरा जो ऑप्शन है आपका वो ठीक है, या कथन बोल सकते हो या पॉइंट बोल सकते हो, तो दूसरा और तीसरा आपका ठीक है, पहला गलत है। नेक्स्ट आपका प्राचीन भारत के बौद्ध मठों में पौरन नामक समारोह आयोजित किया जाता था, जो वर्षा ऋतु के दौरान मठों में प्रवा, प्रवास के समय भिक्षुओं द्वारा किए गए अपराधों को स्वीकारोक्ति का अवसर होता था। ठीक है, पौरन। नेक्स्ट आपका कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता किसने की? तो वसुमित्र ने। ठीक है, अध्यक्षता किसने की थी? वसुमित्र ने। किसके शासनकाल में हुई? कनिष्क के समय। कहाँ पर? कुंडलवन, कश्मीर में। नेक्स्ट आपका कथन दे रखा है, जैन धर्म में के अहिंसा पर बल ने कृषकों को जैन धर्म अपनाने से रोका। कथन है आपका। नेक्स्ट, कृषि में कीटों एवं कीड़ों की हत्या होना शामिल है। तो ए तो आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या करता है।
अगला आपका अष्टांगिक मार्ग की संकल्पना अंग है धर्मचक्र प्रवर्तन सूत्र के विषय वस्तु का। ठीक है, नेक्स्ट आपका मिलिंद पण हो, मिलिंद के प्रश्न राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? तो नागसेन। ठीक है, नागसेन। महायान और बौद्ध धर्म में बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और किस अन्य नाम से जानते हैं? तो पद्मपाणि। ठीक है, पद्मपाणि के नाम से। बौद्ध धर्म तथा जैन धर्म दोनों ही विश्वास करते हैं कि स्त्री तथा पुरुष दोनों ही मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका बौद्ध धर्म के महायान और हीनयान संप्रदाय में सर्वाधिक मौलिक अंतर कौन सा है? तो देवी देवताओं की पूजा। जैन धर्म श्वेतांबर एवं दिगंबर संप्रदाय में कब विभाजित हुआ? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में बहुत सॉरी ये आपका जैन धर्म श्वेतांबर और पीताम्बर में बट गया था। ठीक है, नेक्स्ट आपका बौद्ध संगीतियां बतानी है। तो प्रथम बौद्ध संगीति है आपकी महाकश्यप। ठीक है, महाकश्यप के। द्वितीय बौद्ध संगीति है किसकी अध्यक्षता में की गई थी वो ये बताना है। ठीक है, तो प्रथम बौद्ध संगीति किसकी अध्यक्षता में की गई? महाकश्यप की। द्वितीय बौद्ध संगीति सबकामी, ठीक है, सबकामी की अध्यक्षता में। तृतीय बौद्ध संगीति मोगलीपुत्र तिस्स के। चतुर्थ बौद्ध संगीति वसुमित्र की अध्यक्षता में की गई थी। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट। पहली और चौथी बार बार एग्जाम में पूछी जाती है, तो पहली हुई महाकश्यप की और चौथी हुई वसुमित्र के। नेक्स्ट आपका निम्न में से कौन से धर्म पुनर्जन्म में विश्वास करते थे? तो हिंदू धर्म, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, ये तीनों की तीनों पुनर्जन्म में विश्वास करते थे। बौद्ध संगीतियों के चार आयोजकों का सही क्रम क्या है? तो बौद्ध संगीतियों के चार आयोजक यानी कि बोल रहा है कि बौद्ध संगीतियां चार हुई थी वो किसके शासनकाल में हुई थी? ठीक है, तो पहली हुई अजातशत्रु, दूसरी हुई कालाशोक के समय में, तीसरी अशोक के समय में और चौथी कनिष्क के समय में। तो चारों की चार बौद्ध संगीतियां किस किस के समय हुई? पहली अजातशत्रु, दूसरी कालाशोक, तीसरी अशोक, चौथी कनिष्क। ठीक है, नेक्स्ट आपका निम्न में से कौन एक त्रिपिटक का अंग नहीं है? तो जातक एक त्रिपिटक का अंग नहीं है। सुत, विनय, अभिधम्म त्रिपिटक है। ठीक है, सुत, विनय और अभिधम्म जातक त्रिपिटक का अंग नहीं है। ऋग्वेद में किन दो जैन तीर्थंकरों का उल्लेख मिलता है? तो ऋषभदेव और अरिष्टनेमी। ठीक है, अरिष्टनेमी राइट आंसर हो जाएगा इसका। नेक्स्ट आपका एक तरफ आपके महावीर के नाम दे रखे हैं और दूसरी तरफ उनके अर्थ बता रखे हैं। ठीक है, तो इनका मिलान करना आपको। तो केवलिन, केवलिन का क्या अर्थ है? पूर्ण ज्ञानी। ठीक है, पूर्ण ज्ञानी। जीन, जीन का क्या अर्थ है? इंद्रियों को जीतने वाला, इंद्रियों को जीतने वाला। महावीर, महावीर का अर्थ आपका अपरिमित पराक्रमी, अपरिमित पराक्रमी। और निर्ग्रंथ का अर्थ है बंधन रहित। ठीक है, बंधन रहित।
अगला आता आपका, महावीर ने जैन संघ की स्थापना कहाँ की? तो पावा में। महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का अगला अध्यक्ष कौन हुआ? सुधर्मन। अणुव्रत शब्द किस धर्म से जुड़ा है? जैन धर्म से। जैन ग्रंथ कल्पसूत्र के रचयिता हैं भद्रबाहु। परिशिष्ट पर्व जो कि जैन धर्म से संबंधित रचना है कि रचयिता है हेमचंद्र। किस जैन रचना में सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है? भगवती सुत। नेक्स्ट आपका जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पाँचवें महाव्रत के रूप में क्या जोड़ा? तो ब्रह्मचार्य को जोड़ा, ठीक है, ब्रह्मचार्य को। जैन शिल्पकला के उदाहरण हैं, पहला पॉइंट दे रखा आपको, उड़ीसा का बाघ गुफा, खंडगिरी हाथी गुम्फा मंदिर। दूसरा आपका आबू राजस्थान का दिलवाड़ा मंदिर। तीसरा आपका रणकपुर जोधपुर के निकट का चौमुख मंदिर। चौथा श्रवणबेलगोला कर्नाटक का गोमतेश्वर या बाहुबली की प्रतिमा, ठीक है, चारों के चारों आपके सही हैं। नेक्स्ट आता है आपका जैन धर्म को अंतिम राजकीय संरक्षण किस वंश के शासकों ने दिया? तो गुजरात के चौलुक्य ने, ठीक है। नेक्स्ट आपका मिलान करना है शुद्धोधन। शुद्धोधन कौन थे? शुद्धोधन थे आपके बुद्ध के पिता, ठीक है, बुद्ध के पिता। महामाया, महामाया थी बुद्ध की माता। महाप्रजापति गौतमी बुद्ध की मौसी या माता, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यह भी आपका जो hssc का एग्जाम हुआ था उसमें भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, बुद्ध की माता का नाम पूछ रखा था, तो महामाया, ठीक है। यशोधरा बुद्ध की पत्नी, ठीक है। तो शुद्धोधन बुद्ध के पिता, महामाया बुद्ध की माता, महाप्रजापति गौतमी बुद्ध की मौसी व विमाता और यशोधरा बुद्ध की पत्नी हो गई। नेक्स्ट आता आपका मिलान ही करना है ये भी, तो चन्ना, चन्ना क्या था आपका? बुद्ध का सारथी था और कंठक बुद्ध का प्रिय घोड़ा था। आलार कलाम व रुद्रक रामपुत्र बुद्ध के प्रथम गुरुद्वय और निरंजना नदी के जिसके तट पर बुद्ध ने संबोधि प्राप्त की, ठीक है, निरंजना नदी के तट पर बुद्ध ने संबोधि प्राप्त की थी। नेक्स्ट आपका कौन सुमिलित नहीं है? तो कौन सुमिलित नहीं है वो बताना आपका। तो आनंद व उपाली बुद्ध के शिष्य थे, आम्रपाली बुद्ध की शिष्या थी, सुजाता कठिन तपश्चर्या के उपरांत बुद्ध को भोजन कराने वाली कन्या थी और चुंद पावा का सुनार जिसके द्वारा अर्पित भोजन के कारण बुद्ध की मृत्यु हुई, ठीक है। राहुल बुद्ध का चचेरा भाई, ये आपका गलत है, ठीक है।
नेक्स्ट आता आपका, महात्मा बुद्ध किस अक्षत्रिय कुल के थे? शाक्य कुल के थे, ठीक है। किस अक्षत्रिय कुल के थे? शाक्य। कौन सुमेलित नहीं है? तो गौतम बुद्ध का गोत्र नाम ठीक है, ये भी। सिद्धार्थ बुद्ध के बचपन का नाम ये भी ठीक है। बुद्ध संबोधि प्राप्ति, ज्ञान प्राप्ति के बाद नाम पड़ा सिद्धार्थ का, ठीक है, तो ये भी बात आपकी सही है। फोर्थ आपका इनमें से कोई नहीं, तो इनमें से कोई नहीं हो जाएगा आपका। नेक्स्ट आता आपका महाभिनिष्क्रमण, महाभिनिष्क्रमण, तो महाभिनिष्क्रमण किसे बोला गया है? गृह त्याग को। बुद्ध के गृह त्याग को का, क्या कहा गया है? महाभिनिष्क्रमण। संबोधि ज्ञान प्राप्ति की घटना को, ज्ञान प्राप्ति की घटना को। धर्मचक्र प्रवर्तन सारनाथ के प्रथम उपदेश को बोला गया है, ठीक है। सारनाथ में जो प्रथम उपदेश दिया गया था बुद्ध के द्वारा, उसको धर्मचक्र प्रवर्तन बोला गया है। महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण किसको बोला गया है? मृत्यु की घटना, यानी कि बुद्ध की जो मृत्यु की घटना है उसको महापरिनिर्वाण बोला गया है। नेक्स्ट आता है आपका बुद्ध में वैराग्य भावना किन चार दृश्यों के कारण बलवती हुई? तो बूढ़ा रोगी लाश संन्यासी देख लिए थे उसने, तो इसकी वजह से बुद्ध ने संन्यास लेने की मन में ठान ली, ठीक है। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए? श्रावस्ती, ठीक है, श्रावस्ती में दिए। नेक्स्ट आता है आपका अगला क्वेश्चन आता है, बुद्ध चरित्र जिसे बौद्धों का रामायण कहा जाता है के रचनाकार कौन है? तो बुद्ध चरित्र के रचनाकार कौन है? अश्वघोष। महाविभाष शास्त्र के रचयिता कौन है? वसुमित्र। कौन सी बौद्ध रचना गीता के समान पवित्र मानी जाती है? तो धम्मपद, ठीक है, धम्मपद रचना गीता के समान पवित्र मानी जाती है। बौद्ध धर्म में भावी बोधिसत्व या भविष्य के बोधिसत्व किसे माना गया है? मैत्रेय को। किसके समय में बौद्ध धर्म स्पष्टतः दो स्वतंत्र संप्रदाय हीनयान एवं महायान में विभाजित हो गया? तो कनिष्क के समय हीनयान एवं महायान में बौद्ध धर्म बट गया। नेक्स्ट आता है, योगाचार या विज्ञानवाद के प्रतिपादक थे तो मैत्रेयनाथ, ठीक है, मैत्रेयनाथ। नेक्स्ट आता है आपका सुमेलित करना है, तो वज्रपाणि इंद्र देवता के तुल्य थे, पद्मपाणि अवलोक अवलोकितेश्वर थे, ठीक है, मंजूश्री बुद्धि को प्रखर करने वाला और अमिताभ स्वर्ग के देवता। भारत के दक्षिण, भारत से दक्षिण की ओर के देशों में बौद्ध धर्म का कौन सा संप्रदाय प्रचलित हुआ? तो हीनयान। भारत से उत्तर की ओर के देशों में बौद्ध धर्म का जिस संप्रदाय का प्रचलन प्रचलन हुआ उसका नाम है महायान। बौद्ध धर्म का मूलाधार है चार आर्य सत्य। बौद्ध धर्म में त्रिरत्न क्या इंगित करता है? बुद्ध धम्म संघ।
बौद्ध धर्म को भारत में अंतिम राजकीय संरक्षण किस वंश के शासकों ने दिया? बंगाल के पाल। नेक्स्ट आता आपका मिलान करना है, बौद्ध शिक्षा केंद्र हैं और उनके संस्थापक बताने हैं, ठीक है। तो नालंदा के संस्थापक कौन है? कुमार गुप्त प्रथम, गुप्त वंश से। ओदंतपुरी के संस्थापक आपके गोपाल, पाल वंश से, ठीक है। विक्रमशिला के धर्मपाल, पाल वंश से ही। वल्लभी भट्टारक मैत्रक वंश से, ठीक है। नेक्स्ट आता आपका अनेकांतवाद निम्नलिखित में से किसका क्रोध केंद्रीय सिद्धांत एवं दर्शन है? तो जैन मत। महान धार्मिक घटना महामस्तकाभिषेक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है और किसके लिए की जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका बाहुबली, ठीक है। क्या है? बाहुबली। नेक्स्ट आता आपका जैनियों का विश्वास है कि जैन मत 24 तीर्थंकरों की शिक्षाओं का परिणाम है। इस कथन के आलोक में निम्नलिखित में से कौन सा एक वर्धमान महावीर के समय में सही है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका वे अंतिम और चौबीसवें तीर्थंकर थे जिसे एक नए धर्म का संस्थापक नहीं माना गया बल्कि वर्तमान धार्मिक संप्रदाय का सुधारक माना गया। नेक्स्ट आता है वह आद्यतम बौद्ध संगीत साहित्य जो बुद्ध के विभिन्न जन्मों की कथाओं के विषय में है, क्या है वो? जातक। नेक्स्ट आता है आपका जैन दर्शन के अनुसार सृष्टि की रचना एवं पालन पोषण सार्वभौमिक सत्य से हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध पवित्र स्थल निरंजना नदी पर स्थित था? बोध गया। गौतम बुद्ध का गुरु कौन था? आलार कलाम, ठीक है। आलार कलाम गौतम बुद्ध का गुरु था। भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान था? तो तप और भोग का अति प्रहार ये आपका नहीं था। तो वेद प्रमाण के प्रति अनास्था ये था आपका राइट आंसर, और कर्मकांडों की फलवत्ता का निषेध ये भी आपका सही है, ठीक है। तो दो और तीन आपके सही हैं, पहला आपका गलत है। नेक्स्ट आता है आपका भगवान बुद्ध की प्रतिमा कभी कभी एक हस्त मुद्रा युक्त दिखाई गई है जिसे भूमि स्पर्श मुद्रा कहा जाता है, यह किसका प्रतीक है? तो इस संदर्भ में दोनों कथन ए तथा बी सही हैं। तो यानी कि आपका ए है मार पर दृष्टि रखने एवं अपने ध्यान से, ध्यान में विघ्न डालने से मार को रोकने के लिए बुद्ध का धरती पर आह्वान, धरती का आह्वान। नेक्स्ट आपका मार के प्रलोभनों के बावजूद अपनी शुचिता और शुद्धता का साक्षी होने के लिए बुद्ध का धरती का आह्वान, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका राजगृह, वैशाली और पाटलिपुत्र में निम्नलिखित में से में कौन सी एक समानता है? तो वे ये ये वे स्थान है जहाँ बौद्ध संगीति हुई थी। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु कहाँ बिताई थी? कुशीनगर में, ठीक है, कहाँ पर? कुशीनगर में। अशोकाराम विहार निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित था? तो पाटलिपुत्र में। स्वामी महावीर के भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? तो चंदना, ठीक है, चंदना। ये थे आज के आपके क्वेश्चन जो कि बौद्ध धर्म और जैन धर्म से रिलेटेड थे। इसमें सारे के सारे क्वेश्चन हमने बहुत ही अच्छे से पढ़े हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। धन्यवाद।